Hello everyone, welcome to our channel PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS. I'm Shweta. So आज हम करने वाले हैं RRB NTPC की जनरल अवेयरनेस की मॉक टेस्ट नंबर 30। सो देखो हम 30 मॉक टेस्ट तक जो है आ गए हैं। सो, आज हम करने वाले हैं थर्टी मॉक टेस्ट हमारा RRB NTPC के लिए, ठीक है ना। सो, अभी तक जो है हमने कितने मॉक टेस्ट कर लिया है? हुँ? हमने जो है 29 मॉक टेस्ट जो है कर लिया है, ठीक है ना। ओके, सो चलो स्टार्ट करते हैं आज का मॉक टेस्ट। एंड इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड उसके साइड में जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक कर दीजिए। सो I know आप सारे लोग जो है बिजी हो, एग्ज़ाम सीजन चल रहा है। होप आप सारे लोगों का एग्ज़ाम जो है बहुत ही अच्छे से जो है हो जाए, ठीक है ना। सो, चलो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। सो, पहला क्वेश्चन, गुड इवनिंग आशी, कल क्यों नहीं आशी आई? आशी क्या हुआ? Your baby is good? So यहाँ पे पहला क्वेश्चन है कि गवर्नर ऑफ मेघालय कौन है? सो, मेघालय का गवर्नर कौन है? सो, यहाँ पे क्या हुआ है, कंफ्यूज हो रहे हो। ओके आशी, सो मेघालय, नागालैंड, मिजोरम की जो है, या मैं वही सोच रही थी आशी। सो चलो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। So governor of Meghalaya confuse नहीं होना है। सो आशी का आंसर बी आ गया है, Satyapal Malik. Okay very good. So यहाँ पे देखना, सो यहाँ पे हमारे कोरनाड कोंकल संगमा जो है गवर्नर, सॉरी चीफ मिनिस्टर है हमारे मेघालय के। ओके, सो यहाँ पे सत्यपाल मलिक जो है सही आंसर हो जाता है। Ashi and Abhijit very good, option number B will be our right answer, ठीक है ना। सत्यपाल मलिक जो है गवर्नर है मेघालय के। ओके, सो कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। सो थोड़े इंपॉर्टेंट गवर्नर्स देखते हैं जो आप लोग अक्सर कंफ्यूज हो रहे हो। सो, यहाँ पे मिजोरम का गवर्नर है P S Sreedharan Pillai. Okay, so Nagaland क्या है आर एन रवि, ओडिशा का है गणेशी लाल, राजस्थान का गवर्नर है कालराज मिश्रा, सो मध्य प्रदेश का है आनंदीबेन पटेल एंड उत्तर प्रदेश का जो है आनंदीबेन पटेल है। सो एडिशनल चार्ज पे आनंदीबेन पटेल जो है दोनों ही स्टेट्स का जो है गवर्नर है। Good evening Vaishnavi.
सो यहाँ पे त्रिपुरा का गवर्नर है रमेश बाइस एंड केरला का है आरिफ मोहम्मद खान। ओके, याद रख लेना, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। Hello good evening PS. तो चलो देखते हैं आज का सेकंड क्वेश्चन, ठीक है ना। सो, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है चीफ मिनिस्टर एंड गवर्नर्स में, क्योंकि अक्सर यहाँ से क्वेश्चन आ रहा है। सो, इस टॉपिक को जो है बहुत ही अच्छे से ध्यान में रख रख के जाना, ठीक है ना। सो, पढ़ के जाना। सो सेकंड इजी क्वेश्चन है ये भी। सो मुकुंदरा नेशनल पार्क जो है कहाँ पे है? Himachal Pradesh, Madhya Pradesh, Bihar and Rajasthan. Sandipan good evening. Blue का ए आ गया है, आशी का डी आ गया है। सो चलो पहले क्या करो, आंसर क्वेश्चन का आंसर दे दो, अगर नहीं भी पता है ना तो बताया करो, ठीक है ना। सो वैष्णवी का सी आ गया है, ए आ गया है, सी आ गया है, डी आ गया है। सो जल्दी जल्दी जो भी देख रहे हो ना, अगर पता है तो बताया करो, नहीं पता है तो फिर भी बताओ ई ऑप्शन चूज करके। सेंतु का सी आ गया है देखो। सो चलो ठीक है संदीपन, ओके। सो ट्वेंटी एथ के बाद हम उसके ऊपर थोड़ा ध्यान देंगे संदीपन, ओके। सो चलो हम आंसर देखते हैं। सो, यहाँ पे ओनली आशी का आंसर जो है सही आया था, ठीक है ना। सो ब्लू, वैष्णवी, सेंतु ए और सी को जो है चूज कर रहे हो। सो, क्यों ऐसा बताओ, मुकुंदरा हम कितने बार पढ़ चुके हैं? So Rajasthan is right answer, ठीक है ना। कंफ्यूज नहीं होना है, हिमाचल प्रदेश में नहीं है, बिहार में जो है नहीं है। हम मुकुंदरा नेशनल पार्क के बारे में बात कर रहे हैं, ये जो है राजस्थान में है, ओके। मैं बहुत बार रिवाइज करा चुकी हूँ आपको नेशनल पार्क्स, प्लीज़ रिवाइज कर लेना, ठीक है ना, ओके। सो चलो, सो राजस्थान के सारे के सारे नेशनल पार्क्स एक बार पढ़ लेते हैं। देखो, so Mukundra hills national park, okay, याद रख लेना। सो डेजर्ट वाला तो आप कैसे भी याद रख लोगे, पता है मुझे। Then Keoladeo national park है, then Ranthambore national park and Sariska national park, ठीक है ना। सो ये सारे के सारे नेशनल पार्क्स हमारे राजस्थान में है, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, याद रख लीजिए, ओके। सो चलो थर्ड क्वेश्चन देखना अभी, कृष्णा सागर डैम जो है कौन से स्टेट में है?
हाँ पीएस ये एसएससी के लिए भी यूज़फुल है। एक्चुअली मैं स्टैटिक जीके करा रही हूँ आपको, मोस्टली जो है स्टैटिक जीके कराती हूँ। सो स्टैटिक जीके बताओ ऐसा कौन सा एग्जाम है उसमें पूछा नहीं जाता, बताओ। सो सारे के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। सो आशी सेंतु ब्लू का ए आ गया है, एमडीके का महाराष्ट्र एंड पीएस का ए एंड वैष्णवी का डी। ओके, वैष्णवी ने आंसर बदल दिया, ए कर दिया। ओके, सो चलो देखते हैं। सो, हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाता है, ठीक है ना। सो मोस्टली सारे लोगों का आंसर ए आ गया है। सो चलो, किसको भी कंफ्यूजन हो रही है, नहीं पता है तो याद रख लीजिए, ठीक है ना। So option number A Krishna Sagar dam जो है कर्नाटका में है और कौन से रिवर पे जो है कृष्णा सागर डैम को कंस्ट्रक्ट किया गया है वो है कावेरी। सो कावेरी रिवर के ऊपर जो है कंस्ट्रक्ट किया गया है कृष्णा सागर डैम को। ओके, सो थोड़े इंपॉर्टेंट डैम्स देखते हैं, चलो। सो हमारा कर्नाटका एंड तमिलनाडु के इंपॉर्टेंट डैम्स एक बार देख लेते हैं। हाँ भाई आशी, Kaveri. Okay, so Krishnanagar dam जो है कावेरी रिवर पे कंस्ट्रक्ट किया है एंड तुंगभद्रा डैम जो है तुंगभद्रा रिवर, ओके, इसके ऊपर कंस्ट्रक्ट किया गया है। अलमट्टी डैम जो है कृष्णा रिवर के ऊपर कंस्ट्रक्ट किया गया है, ठीक है ना, याद रख लीजिए। ओके, सो अभी रिसेंटली जो है हमारा आरआरबी का ऑफिशियल एनटीपीसी का मॉक टेस्ट जो रिलीज किया गया है उसमें क्वेश्चन ये आया था कि हमारा नागार्जुन सागर डैम जो है कौन से रिवर के ऊपर कंस्ट्रक्ट किया गया है। सो, इसलिए हमको इस पे ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है ना। सो, अमरावती डैम जो है अमरावती रिवर के ऊपर है, ठीक है ना। एंड मेट्रो डैम जो है कावेरी रिवर के ऊपर है। वाईगाई डैम जो है वाईगाई रिवर के ऊपर है, ठीक है ना। सो इम्पॉर्टेंट है, थोड़े याद रख लीजिए, ठीक है ना। Okay, M D K and Pardeep. Okay, so यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन देखना। सो जॉर्जिला पास जो है कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, महाराष्ट्र। सो पीएस का आंसर जो है सबसे पहले ए आ गया है, आशी का बी आ गया है, सेंतु का बी, ब्लू ए। जल्दी आंसर करना होता है, ठीक है ना। सो जल्दी आंसर दो, नहीं भी पता है तो बताओ कि नहीं आती है, इसमें कौन सा सोचने वाली बात है, बताओ।
सो एम डी के का जम्मू आ गया है। ओके, सो चलो आंसर देखते हैं। सो, जो भी ऑप्शन नंबर बी चूज कर रहे हैं ना, ओके कोई बात नहीं। सो वैष्णवी का सी आ गया है। सो, हमारा जो है पहले, यानी जब हमारा जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख हमारे यूनियन टेरिटरीज नहीं बने थे ना, सो जब तक जो है जोजिला पास जो है हमारा जम्मू एंड कश्मीर में था, ओके, पूरा एक स्टेट था, ओके। पर अभी क्या हो गया है, डिवाइड हो गया है एंड यूनियन टेरिटरीज बन गए हैं दोनों। सो हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है, ठीक है ना। So Ladakh region, okay, not Jammu and Kashmir, अभी ये लद्दाख में है जोजिला पास, ओके, याद रख लीजिए। Okay, so option number C will be a right answer and याद रख लीजिए। सो ऑप्शन नंबर बी नहीं है, ओके। सो थोड़े इंपॉर्टेंट पासेस देखते हैं। सो नथुला पास कहाँ पे है? सिक्किम में है, ठीक है ना। सो नीति पास जो है उत्तराखंड में है, रोहतांग पास जो है हिमाचल प्रदेश में है, बोमडिला पास जो है अरुणाचल प्रदेश में है, अंतुजू पास जो है Manipur and Talghat pass and Bhorghat pass जो है हमारे महाराष्ट्र में है, ठीक है ना। सो ये थोड़े इंपॉर्टेंट पासेस है। पासेस के बारे में अक्सर क्वेश्चन आता है, मैं बहुत बार रिपीट कर रही हूँ। सो नेशनल पार्क जो है, सीएम गवर्नर, यूनियन मिनिस्टर्स, ये डैम्स हो गए हैं, पासेस हो गए हैं ना, नेशनल पार्क, ये गलती करके ना आप बिल्कुल भी नहीं आओगे, ठीक है ना। वेरी गुड वैष्णवी। सो चलो, सो बिल्कुल भी ये टॉपिक्स का क्वेश्चन आएगा एग्जामिनेशन में ना, तो गलत बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है ना। सो यहाँ पे runner of Australian Open 2020। So हमारा ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, फ्रेंच ओपन होता है, यूएस ओपन होती है, विंबलडन ओपन होती है। सो हमारा ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है एवरी ईयर जनवरी के मंथ में जो होता है। सो इसमें मैं पूछ नहीं रही हूँ कि विनर कौन है, यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि रनर कौन है। सो ब्लू एंड आशी का बी आ गया है, वैष्णवी का सी आ गया है, P S B, Sentu A, Raju का सी, एम डी के का बी। सो चलो आंसर देखते हैं। सो आप सारे लोगों ने जो है आंसर दे दिया है, वेरी गुड। सो हमारा option number, uh, B will be a right answer, ठीक है ना। सो डोमिनिक थीम जो है रनर है ऑस्ट्रेलियन ओपन के, ठीक है ना। सो नोवाक जो है विनर था, ठीक है ना। सो विनर, सो क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि विनर, सो मोस्टली ऐसा ही आंसर आता है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन का विनर कौन है, पर मोस्ट रेयरली इस तरह का क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है ना।
सो नोवाक जो है विनर है, डोमिनिक जो है रनर है। ओके, याद रख लीजिए जनवरी के मंथ में होती है और हार्ड कोर्ट में जो है इसको खेला जाता है। सो क्वेश्चन नंबर सिक्स देखना अभी। So president of World Football Association Audrey Azoulay, Antonio Guterres, Gianni Infantino, Kristalina Georgieva. So option number C आ गया है, ब्लू एंड एम डी के का, सेंतु का बी आ गया है, पी एस का सी आ गया है। सो सारे लोग आंसर करना। कहाँ पे भेजा है वैष्णवी? आशी का सी, राजू सी, सेंतु सी, वैष्णवी सी। ओके, सो चलो आंसर देखते हैं। सो आप सारे लोगों का आंसर जो है सी आ गया है, पर थोड़े लोगों ने बी भी चूज कर लिया है। सो चलो, सो हमारा ऑड्रे ऑजले जो है ना हमारे यूनेस्को, यूनेस्को की हेड है। एंटोनियो गुटरेस हमारे यूएन के हेड है। ओके, क्रिस्टलिना जॉर्जीवा आईएमएफ के हेड है, ठीक है ना। अच्छा ठीक है Vaishnavi, okay thank you so much. Okay, UN का हेड। ओके, सो हमारे ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, ठीक है ना। सो वर्ल्ड फुटबॉल एसोसिएशन के प्रेसिडेंट है गियानी इन्फेंटिनो। सो यहाँ पे हमारा वर्ल्ड फुटबॉल एसोसिएशन जो है twenty first of May nineteen zero four को जो है क्या किया है, फॉर्म किया है, ठीक है ना। और इसकी हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है, जूरिच में है। ये पेन को क्या हो गया आज, सो ज्यूरिच में है, ठीक है ना। Okay, very good M D K. Okay, so चलो सेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं, आप इस चीज को याद रख लीजिए। ओके, सो सेवेंथ क्वेश्चन देखना, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट कहाँ पे है? केरला, गुजरात, महाराष्ट्र, सिक्किम। काफ़ी इजी है, बताओ मुझे अभी कहाँ पे है जल्दी से। सो वैष्णवी, एम डी के, सेंतु, ब्लू, आशी, सबका सी आ गया है, वेरी गुड। और इसका और एक नाम भी है, बताओ। Jawaharlal Nehru port is also called as what, बताओ। ऐसा क्वेश्चन आ गया तो क्या करेंगे कि Jawaharlal Nehru port is also called as, मैं बता दूं, या आशी का आ गया है नहावा।
Nhava Sheva. Okay, या Ashi and M D K, very good. Okay, so हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, महाराष्ट्र में है। ओके, वेरी गुड। सो चलो, एंड ये हमारा जो है बिजिएस्ट पोर्ट है इंडिया में। सो, हमारे थोड़े इंपॉर्टेंट पोर्ट्स देखना। ओके, सो आप लोग ना पढ़ के जाते हो फिर भी एग्जामिनेशन में कंफ्यूज हो जाते हो। ओके, सो ध्यान से यहाँ पे एक बार पढ़ लेना, ठीक है ना। सो कांडला पोर्ट गुजरात में है। Okay, so Mormugao port Goa में है, ठीक है ना। So Cochin port Kerala, Ennore port Tamil Nadu, New Tuticorin Tamil Nadu में है। Visakhapatnam port Andhra Pradesh, Paradip Odisha and Haldia port West Bengal. याद रख लेना, ठीक है ना। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। ओके, सो चलो, सो ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन हो सकता है आपके लिए। So M S Oinam Bebem Devi belongs to which state? M D K का आंसर मणिपुर आ गया है, वैष्णवी एंड सेतु का सी आ गया है, आशी का ए। सो चलो मैं आंसर बताती हूँ, ध्यान से देखना। सो, हमारे जो मिस ओइनम जो है ना, अभी मणिपुर से बिलोंग करती है, ठीक है ना। स्पोर्ट्स, ये एक फुटबॉल प्लेयर है, ठीक है ना, याद रख लीजिए, फुटबॉल प्लेयर है, ठीक है ना। और यहाँ पे क्वेश्चन हमने यहाँ पे क्यों पूछा है, अभी हम तो ये फेमस नहीं है, हम कोई नहीं जानते इनको ज़्यादा, ओके, पर यहाँ पे क्वेश्चन क्यों आया है, बात यह है कि हमारे 2020 में जो है पद्मा अवार्ड्स दिए गए थे ना, इनको जो है पद्मश्री क्या दिया गया है, पद्मश्री। सो ये जो है हमारे पद्मश्री अवार्डी है। ओके, सो स्पोर्ट्स यानी ये एक फुटबॉलर है, सो स्पोर्ट्स के फील्ड में जो है इनको पद्मा अवार्ड जो है मिला है और ये मणिपुर से बिलोंग करती है और ये 40 इयर्स की है, ठीक है ना, याद रख लीजिए। ओके, सो चलो देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन। और इनको जो है साथ ही साथ अर्जुना अवार्ड भी जो है मिल चुका है। Okay, so who has been awarded the best new artist in Grammy Awards 2020? हमारे जो है जनवरी में भी ही जो है ग्रामी अवार्ड्स हुए थे, उनमें बेस्ट न्यू आर्टिस्ट अवार्ड जो है किसको मिला है? एम डी के का आंसर बी आ गया है।
वैष्णवी का बी। सो जल्दी आंसर करो। एम डी के का बिली, बिल्ली लग लिया क्या? सो आशी को नहीं पता है, सेंतु का बी आ गया है। सो चलो आंसर देखते हैं। सो यहाँ पे एम डी के, सेंतु एंड वैष्णवी का सही आंसर आ गया है, वेरी गुड। और जिसको भी नहीं पता है ना तो पढ़ लो, इसको याद रख लेना। सो ग्रैमी अवार्ड से ना कभी-कभी क्वेश्चंस बनते हैं यहाँ से, ठीक है ना। सो याद रख लेना। सो चलो हमारा बिली एलिश को जो है बेस्ट न्यू आर्टिस्ट अवार्ड जो है मिला है ग्रैमी अवार्ड्स 2020 में। सो चलो देखते हैं tenth question. So who is the Times magazine kid of the year? Maithili Thakur, Gitanjali Rao, Greta Thunberg, Nikhil Jion. So blue का बी, वैष्णवी का सी, एम डी के Greta, Sentu B, Ashi C, P S C. So जल्दी आंसर करना। यहाँ पे only blue, Vaishnavi, M D के, सेंतु, आशी का आंसर आ गया। सो चलो आंसर देखते हैं। सो यहाँ पे बी एंड सी में आप कंफ्यूज हो रहे हो। सो हमारा आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना, क्योंकि हम सॉरी यहाँ पे मैंने ईयर ऐड करना भूल गई हूँ, ये 2020 की बात हो रही है, ठीक है ना। सो जया का सी आ गया है, ओके आशी, कोई बात नहीं। सो, हमारे गीतांजलि राव को जो है Times magazine of the year, uh, kid है। सो ये पहली किड है जो टाइम्स मैगजीन ने चूज़ किया है। ये एक 15 इयर्स ओल्ड है, ठीक है ना, अभी कितने 15 इयर्स ओल्ड ही है और टाइम्स मैगजीन की किड ऑफ द ईयर है 2020 की, ठीक है ना। ओके, सो 11th क्वेश्चन देखना, very good. So 11th question, Kuki tribe belongs to which state? Nagaland, Arunachal Pradesh, Manipur, Sikkim. Sentu का बी, एम डी के का नागालैंड, ए यानी आशी का ई आ गया है, वैष्णवी का भी ई आ गया है, blue A P S E. Okay, एक सेकेंड रुकना, अब भी आती हूँ। इस क्वेश्चन को थोड़ा ट्राई करो, मैं बस फाइव सेकेंड्स में आ जाती हूँ। सो, यहाँ पे हमारा आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए हो जाता है, नहीं नहीं सॉरी सी हो जाता है, ठीक है ना। सो, मणिपुर से जो है कुकी ट्राइब जो है बिलोंग करते हैं, तो ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। सो, थोड़े ट्राइब्स, सो इन्होंने जो है कुछ इन्वेंशन किया था वैष्णवी, ठीक है ना, इसलिए ओके। सो वो इन्वेंशन बहुत ग्रेट माना गया इसलिए ओके। सो ये ट्राइब्स, फेस्टिवल्स, डांसेस थोड़े पढ़ लेना, ठीक है ना। सो मैं थोड़े इंपॉर्टेंट पढ़ा रही हूँ आपको, सो यहाँ से पढ़ लेंगे, ओके ओके, नहीं तो आप सारे के सारे याद कर लेंगे, देन भी ओके। सो चलो ट्वेल्थ क्वेश्चन देखते हैं। So the name of Laccadive, Minicoy and Amindivi Islands was to Lakshadweep by the Act of Parliament in. So कौन से साल में जो है इन सारे आइलैंड्स को मिला के लक्षद्वीप बनाया गया था, कब? 1970, 71, 72, 73। सो एम डी के का ई, आशी का ई, नहीं पता है क्या? कोई बात नहीं। वैष्णवी का बी, ब्लू का बी। सो रिसेंटली ना हमारे कांस्टेबल एग्जामिनेशन जो हुआ था उसमें इस तरह का क्वेश्चन जो है पूछा गया था, not exactly the same question, पर ये मिनिकॉय से रिलेटेड, ठीक है ना। सो इसलिए यह क्वेश्चन यहाँ पे है, सो याद रख लीजिए। सो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है, ठीक है ना। सो 1973 में जो है एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा जो है इन सारे आइलैंड्स को मिला के लक्षद्वीप बना गया था, ठीक है ना। ओके, सो चलो थर्टींथ क्वेश्चन देखते हैं अभी। So the present Lok Sabha is, क्या हमारे लोकसभा फोर्टीन्थ लोकसभा है अभी 2020 में जो चल रहा है, फिफ्टींथ है या सिक्सटीन्थ या सेवनटीन्थ? आप सारे लोगों को पता है तो जल्दी से फटाफट आंसर कर दीजिए।
सो एम डी के का 17, Ashi and Sentu D, Vaishnavi C, blue का डी आ गया है, पी एस का डी आ गया है। सो मोस्टली जो है डी आ रही है। सो यहाँ पे हमारा ये प्रेजेंट लोकसभा जो चल रही है वो हमारा सेवनटीन्थ लोकसभा है, ठीक है ना। ओके, सो याद रख लेना सेवनटीन्थ है। ओके, सो नहीं पता है तो कोई बात नहीं, अभी याद रख लीजिए सेवनटीन्थ है, ठीक है ना। सो फोर्टीन्थ क्वेश्चन देखना, अभी ओजोन है होल जो है किसको रेफर करती है या ब्लू। सो क्या ये रेफर करती है कि होल है ओजोन लेयर में बस, या ये decrease in the ozone layer in troposphere. अब सारे लोगों का आंसर आ रही है, Vaishnavi A, Sentu C, M D K C, U C and Ashi का सी। सो आप लोग सी चूज कर रहे हो, decrease in thickness of ozone layer in stratosphere. So हम सारे लोगों को पता है कि स्ट्रेटोस्फीयर में जो है ओजोन लेयर होती है। सो पी एस का सी आ गया है। सो स्ट्रेटोस्फीयर में जो है ओजोन लेयर होती है, हाँ कि नहीं। सो उसमें यानी हमारे जो, अ, गैसेस जो रिलीज हो रहे हैं ना, उसकी वजह से जो है हमारा, उसकी वजह से जो है होल्स बनते हैं और उसकी वजह से क्या होता है, decrease in the thickness. So हमारे थिकनेस कम हो जाती है, ठीक है ना। तो चलो, so option number C will be our right answer, ठीक है ना। So option number C is the right answer. Okay, so Jayashree का भी सी आ गया है, वेरी गुड एवरीवन। सो चलो फिफ्टींथ क्वेश्चन देखते हैं, plants receive their nutrients mainly from. So plants को जो है उनका न्यूट्रिएंट्स कहाँ से मिलते हैं? क्लोरोफिल से मिलती है, एटमॉस्फेयर से मिलती है, लाइट से मिलती है या सॉइल से मिलती है? कोई बात नहीं माइकल। सो एम डी के का, सेंतु का, ब्लू का डी, वैष्णवी का डी, आशी डी। ओके, सो जयश्री का भी डी आ गया है। So very good everyone. So soil से जो है, ओके, हमारे सॉइल से जो है मोस्ट ऑफ द न्यूट्रिएंट्स जो है ऑब्जर्व करती है प्लांट, ठीक है ना। सो सॉइल, ठीक है ना। सो ए नहीं हो सकता है पी एस, ठीक है ना। सो सॉइल में हमको कुछ न्यूट्रिएंट्स देना है प्लांट को, हम कहाँ से देते हैं? हम सॉइल में जो है कुछ डालते हैं, हाँ कि नहीं। सो इसलिए so soil will be a right answer. Okay, so याद रख लेना। सो सिक्सटीन्थ क्वेश्चन देखना, photosynthesis generally takes place in which part of the plant. So कौन से पार्ट में जो है फोटोसिंथेसिस जो है टेक प्लेस होती है? So leaf and other chloroplast bearing parts में होती है या स्टेम एंड लीफ में होती है या रूट्स एंड क्लोरोप्लास्ट या बार्क एंड लीफ में। सो, यहाँ P S and M D K का ए आ गया है, ब्लू का Jayashree B, Vaishnavi, Ashi, Sentu A. Okay, so आप सारे लोगों का आंसर ए आ रहा है। सो, हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाता है, ठीक है ना। सो जयश्री का बी। ओके, सो यहाँ पे सिक्सटीन क्वेश्चन का आंसर हो जाता है ए, ठीक है ना। सो लीफ में होती है फोटोसिंथेसिस एंड हमारे जो भी क्लोरोप्लास्ट बेरिंग पार्ट्स है ना उनमें जो है हमारा फोटोसिंथेसिस होता है, ठीक है ना। फोटोसिंथेसिस याद रख लीजिए। Okay, so one of the following is not a function of bone. So इनमें से एक फंक्शन है जो हमारे बोन्स जो है फंक्शन नहीं करते हैं। सो जल्दी से बताओ, क्या प्लेस फॉर मसल अटैचमेंट है, या प्रोटेक्शन ऑफ वाइटल ऑर्गन्स है, या secretion of hormones for calcium regulating in blood and bones, production of blood corpuscles. So Vaishnavi का C, P S B, Ashi C, blue and Sentu का सी। सो यहाँ पे प्लेस फॉर मसल अटैचमेंट है ना बोन, क्या बोन्स हमारे वाइटल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट कर रहे हैं? हाँ कि नहीं प्रोटेक्ट कर रहे हैं। हमारे जो रिब्स है क्यों बने हैं? ताकि हमारे जो लंग्स एंड हार्ट को जो है प्रोटेक्शन मिल पाए। ओके, सो ये जो है ब्लड कॉर्पसल्स को रिलीज करता है, हाँ कि नहीं करता है। एंड यहाँ पे सेक्रेशन हार्मोन्स का काम जो है ग्लैंड्स का होता है, ना कि बोन्स का। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, ठीक है ना। ओके, सो यहाँ पे एम डी के एंड जयश्री का डी आ गया है, डी गलत हो जाता है। So option number C will be our right answer. So what is the unique thing about the film Adi Shankaracharya? क्या ये पहली बंगाली फिल्म है या इसको नेशनल अवार्ड मिला है, या ये संस्कृत फिल्म है, या इसमें कोई फीमेल, फीमेल एक्ट्रेस नहीं है? सो सेंतु, पी एस, आशी, वैष्णवी, जयश्री का सी आ गया है, एम डी के का बी आ गया है। सो ये फिल्म के बारे में एक यूनिक चीज़ ये है कि आदि शंकराचार्य मूवी जो है हमारे पहली संस्कृत फिल्म है, ठीक है ना। सो ये संस्कृत में जो है बनाया गया है। सो हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ओके, सो चलो देखते हैं हम नाइनटीन क्वेश्चन।
So the pass located at the southern end of the Nilgiri Hills in South India is called. So हमारे नीलगिरीज में सादर्न एंड में कौन सा पास है? पालघाट पास, बोरघाट पास, तालघाट पास या बोलान पास? सो आशी का ए आ गया है, blue A, M D K Palghat, Vaishnavi A, Jayashree A, P S A, Sintu का बी। सो चालू हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाता है, ठीक है ना। सो पालघाट पास जो है हमारे कहाँ पे है? तमिलनाडु में है, ठीक है ना। सो बोरघाट एंड तालघाट जो है ना, ये दोनों ही हमारे महाराष्ट्र में है। ओके, सो याद रख लीजिए। चलो देखते हैं twentieth question, the only state in India that produces saffron. So मुझे बताओ कि वो अकेला स्टेट कौन सा है जिसमें जो है सैफरॉन की प्रोडक्शन होती है? ब्लू, सेंतु, आशी एंड पीएस का सी आ गया है, एमडी के जम्मू। सो इसको स्टेट नहीं माना जाता है, ओके, इसको हम अभी यूनियन टेरिटरी बोलेंगे, ठीक है ना। सो जयश्री का सी, ओके। सो यहाँ पे रिसेंटली जम्मू एंड कश्मीर की जो, सो जम्मू एंड कश्मीर की जो हमारे सैफरॉन है उसको जो है हमारे 2020 में जो है क्या दिया गया है, जीआई टैग, यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन जो है इस सैफरॉन को जो है दिया गया है, ठीक है ना। ओके, सो जयश्री वैष्णवी का भी सी आ गया है। So Jammu and Kashmir will be a right answer. So Jammu and Kashmir में जो है ये अकेला यूनियन टेरिटरी है हमारा जहाँ पे जो है सैफरॉन प्रोड्यूस किया जाता है और रिसेंटली 2020 में जो है इसको जीआई टैग भी दिया गया है। ओके, सो चलो देखते हैं ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन को। सो ग्रामाफोन जो है किसने इन्वेंट किया है? माइकल फैराडे, कश्मीरी शॉल को भी दिया गया है क्या? वो 2020 में नहीं दिया गया है। सो ब्लू, सेंतु, आशियन, अभिजीत का सी आ गया है। सी है क्या आंसर? हम्म, सो एम डी के का भी ग्राहम बेल आ गया है। सो, जल्दी आंसर करना सारे लोग, इतने सारे लोग जो है क्लास को देख रहे हो पर आंसर क्यों नहीं दे रहे हो? नहीं पता है तो बताओ करो। सो ऑप्शन नंबर डी आ गया है वैष्णवी का। सो थॉमस अल्वा एडिसन के द्वारा जो है इन्वेंट किया गया है, ठीक है ना। सो, हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है। Okay, so which of the following is not associated with U N O, United Nation Organization के द्वारा कौन एसोसिएटेड नहीं है? I L O, W H O, ASEAN या सब। आशी का आंसर सी आ गया है, वैष्णवी का डी आ गया है, एम डी के एशियन। जल्दी जल्दी आंसर करो, जल्दी आंसर करो। नहीं पता है तो बताया करो कि नहीं आती है, तो फिर मुझे कैसे पता चलता कि आप लोगों को नहीं आता है, मुझे आंसर बताना है। सो चलो यहाँ पे option number C will be a right answer, ठीक है ना। सो एशियन जो है हमारे यूएन से जो है रिलेटेड नहीं है। ओके माइकल, ओके कोई बात नहीं। सो, यहाँ पे देखना है यूएनओ का फुल फॉर्म क्या हो गया है, United Nation Organization, ILO International Labour Organization, WHO World Health Organization and ASEAN का Association of South East Asian Nations, ठीक है ना। याद रख लीजिए, इसके फुल फॉर्म्स पूछ लेते हैं, ठीक है ना। सो चलो, सो अब Bagh a village in Gwalior is famous for. So Gwalior ये एक विलेज बाघ जो है किस चीज़ के लिए फेमस है? सो वैष्णवी का आंसर सी आ गया है। सारे लोग जल्दी जल्दी आंसर करना। आशी का सी आ गया है, सेंतु का एंड ब्लू का सी आ गया है। 1909 नहीं M D K, it is nineteen ninety, nineteen, okay, one nine one nine. So M D K का केव पेंटिंग्स।
सो हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है, ठीक है ना। So Vaishnavi, Ashi, Sentu, blue and M D K, very good everyone. So Gwalior की बाग विलेज जो है केव पेंटिंग्स के लिए फेमस है, वेरी गुड एवरीवन। सो चलो देखते हैं twenty fourth question, the ratio of width of a national flag to its length. So हमारा नेशनल फ्लैग की रेशियो बताओ। सो ब्लू का B, Ashi B. So recently हमारा ये क्वेश्चन आया हुआ था, कौन सा एग्जाम? ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर था डी। क्या है ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन में? हाँ वैष्णवी, डी ही है आंसर। सो यहाँ पे two is to three P S B, okay everyone का बी आ गया है। सो वेरी गुड, हमारा टू इज टू थ्री याद रख लीजिए। ये क्वेश्चन रिसेंटली एक एग्जामिनेशन में, अभी एक वन वीक भी नहीं हुआ है, सो एक एग्जामिनेशन में जो है आया हुआ है, ठीक है ना। सो याद रख लीजिए। सो चलो देखते हैं आज का last question. So Madhubani, a style of folk painting, is popular in which of the following states in India? So Madhubani ये एक फोक पेंटिंग है, कौन से स्टेट में पॉपुलर है? सो ब्लू, सेंतु एंड आशी, वैष्णवी का डी आ गया है, पीएस का सी आ रहा है। आंसर नहीं करोगे क्या आप सभी लोग? हम्म, सो सेंतु पीएस का डी, ओके। सो हमारा option number D Bihar is the right answer, ठीक है ना, एमडी के का बिहार। ओके, सो यहाँ पे ब्लू, सेंतु, आशी, वैष्णवी, पीएस का सही है, एमडी के का भी सही आंसर आ गया है, वेरी गुड एवरीवन। सो मधुबानी एक फोक पेंटिंग है, पॉपुलर है बिहार में, ठीक है ना। सो याद रख लीजिए जिसको भी नहीं आता है, ठीक है ना, एंड वेरी गुड एवरीवन जिसको भी पता है, सो आपके एग्जामिनेशन में पूछ सकता है, ठीक है ना। सो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस में से है ये एक, ठीक है ना। सो चलो इतना ही है। सो कल का जो क्लास है ना, कल क्लास रखे या ना रखे बताइए मुझे पहले। सो हो गया है हमारा आज का सेशन। ए नहीं है वैष्णवी, डी है, ओके। सो कल का क्लास ना सेवन ओ क्लॉक को शायद नहीं हो पाएगा, हम करेंगे इसको फाइव, फाइव पी एम को, ओके।
सो क्लास कल सेवन पी एम को नहीं होगा, फाइव पी एम को होगा, ठीक है ना? Is that okay? आप तो बाय बोलने में ही बिजी हो, सो चलो बाय। सो अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए एंड आपके फ्रेंड्स जो भी पढ़ रहे हैं उनको शेयर कर देना, एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। And thank you so much for watching this session. Bye bye. कल मिलता है फाइव पी एम को। Bye bye.